Hello and welcome to our channel Solo Tales और आज की हमारी मूवी है it's a wonderful life. ये मूवी क्रिसमस पर बनी आज तक की सबसे बेस्ट मूवी है। इस मूवी में एक ऐसे इंसान की कहानी दिखाई जाती है जो एक मोड़ पर आकर अपनी ज़िंदगी से हताश हो जाता है, क्योंकि उसके जो सपने, जो वादे थे वो पूरे नहीं हो पा रहे थे और वो पूरी तरह कर्ज में डूब गया था, जिस कारण वो खुदकुशी करने का फैसला करता है। पर असल TWIST यहीं से आता है और उसे अपनी ज़िंदगी की अहमियत का पता चलता है। तो ये थी कहानी की शॉर्ट समरी। अब जानते हैं कि इस मूवी में आखिर होता क्या है, लेकिन इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले। तो चलिए अब शुरू करते हैं मूवी की बेसिक प्लॉट लाइन। तो मूवी की स्टार्टिंग एक क्रिसमस नाइट से होती है, जहां पर शहर के कुछ लोग अपने घरों में जॉर्ज बेलीस नाम के एक आदमी के बारे में प्रे कर रहे होते हैं। कुछ लोग कह रहे होते हैं कि जॉर्ज एक काफ़ी अच्छा आदमी था, उसने कभी अपने बारे में नहीं सोचा, उसने हमेशा गरीबों की मदद की। कुछ लोग कहते हैं कि उसने हमेशा अच्छे काम किए, लेकिन शायद भगवान उसके साथ कुछ ऐसा कर रहा है जो नहीं होना चाहिए था। आगे ये दिखाया जाता है कि जॉर्ज की फैमिली और रिश्तेदारों की ये सारी प्रार्थनाएं ऊपर स्वर्ग तक पहुंच रही होती हैं और इन्हें देखकर स्वर्ग में रहने वाले जो एंजल्स होते हैं वो फैसला करते हैं कि वो इस आदमी यानी जॉर्ज की मदद करेंगे और इसके लिए ये सभी एक नए ANGEL को बुलाते हैं जिसे अभी तक पंख नहीं लगे होते। वह सभी एंजल्स उसे बताते हैं कि तुम्हें जॉर्ज नाम के एक आदमी को गलत राह चुनने से रोकना होगा, उसने कई लोगों की हेल्प की है और अगर तुमने उसकी हेल्प की तो तुम्हें तुम्हारे नए पंख मिल जाएंगे। तो वो ANGEL पूछता है, पर मास्टर इसके लिए मुझे उस आदमी के बारे में जानने की ज़रूरत होगी, इसलिए उसे समझने के लिए मुझे उसकी ज़िंदगी के कुछ खास लम्हों के बारे में जानना होगा। तो मास्टर ANGEL कहते हैं, अपनी आंखें बंद करो। अब जैसे ही ANGEL अपनी आंखें बंद करता है वैसे ही ये कहानी जॉर्ज के बचपन से शुरू होती है, जहां पर उसके साथ उसकी ज़िंदगी का सबसे पहला हादसा हुआ था। यहाँ जॉर्ज अपने कुछ दोस्तों के साथ बर्फीले इलाके में फिसलने वाला एक गेम खेल रहा था और इसमें उसका भाई हैरी भी शामिल था, लेकिन स्लाइड करते समय हैरी बर्फ से नीचे फिसलते हुए काफी ठंडे पानी में गिर जाता है। उसे बचाने के चक्कर में जॉर्ज जल्दी से पानी में जाता है और वो और उसके दोस्त एक चेन बनाकर हैरी को उस ठंडे पानी में डूबने से बचा लेती हैं। पर इस हादसे में जॉर्ज का बाईं तरफ वाला कान बुरी तरह से ठंड के कारण इन्फेक्ट हो जाता है, जिसे उसे उस कान से सुनना हमेशा के लिए बंद हो जाता है। आगे ये सभी बच्चे अपने अपने कामों में जाने लगते हैं, जहां पर दिखाया जाता है कि जॉर्ज एक मेडिकल स्टोर में मिस्टर ग्रोवर नाम के एक आदमी के साथ काम करता है, लेकिन मिस्टर ग्रोवर की तबीयत ठीक नहीं होती और वो इस वक्त अपने कैबिन में ड्रिंक कर रहे होते हैं। इसके बाद उस दुकान में मैरी आती है जो जॉर्ज की हम उम्र होती है। मैरी की बातों से हमें पता चलता है कि वो जॉर्ज को काफ़ी पसंद करती है। मैरी कहती है कि वो जॉर्ज से आखिरी दम तक पागलों की तरह प्यार करती रहेगी, लेकिन जॉर्ज इस बात को टालते हुए मैरी को अपने वर्ल्ड टूर करने के एक सपने के बारे में बताता है कि वो एक दिन दुनिया ज़रूर घूमेगा।
इतना कहकर जॉर्ज अपने काम में लग जाता है, पर तभी उसे मिस्टर ग्रोवर अपने कैबिन में बुलाते हैं। लेकिन कैबिन में जाने से पहले जॉर्ज को टेबल में एक टेलीग्राम दिखता है, जिसमें साफ साफ लिखा था कि मिस्टर ग्रोवर के बेटे रॉबर्ट की एक महामारी के कारण मौत हो गई है और हमें इस बात का बहुत अफसोस है। ये देखकर जॉर्ज समझ जाता है कि मिस्टर ग्रोवर को इसी बात का सदमा लगा है। आगे जॉर्ज उनके कैबिन में जाता है। यहाँ मिस्टर ग्रोवर जॉर्ज को कुछ दवाइयाँ देते हैं और कहते हैं कि ये दवाइयाँ मिस्टर ब्राइनी को दे देना, ये उनके बच्चे के लिए है। लेकिन जब जॉर्ज इन दवाइयों को देखता है तो उनके पास उसे एक जहर का डिब्बा दिखता है। वो समझ जाता है कि ये दवाइयाँ जहर है। वो इस बारे में मिस्टर ग्रोवर को भी बताने की कोशिश करता है, लेकिन उनकी हालत बहुत ख़राब होती है, इसलिए वो उसे भगा देते हैं। आगे जॉर्ज इन दवाइयों को डिलीवर करने की जगह अपने फादर से इन दवाइयों के बारे में पूछने उनकी लोन कंपनी में जाता है, लेकिन अंकल बिली जॉर्ज को दरवाजे में रोकते हुए कहते हैं कि अभी वो एक ज़रूरी मीटिंग कर रहे हैं, पर फिर भी जॉर्ज उनकी बात ना मानते हुए ऑफिस के अंदर जाता है। यहाँ जॉर्ज देखता है कि उसके फादर के साथ शहर का सबसे बड़ा बिजनेसमैन मिस्टर पॉटर था। मिस्टर पॉटर एक काफ़ी क्रूर आदमी होता है जो गरीबों को लूटकर अपना कर्जदार बनाना चाहता है, लेकिन जॉर्ज के फादर की लोन कंपनी उनके इस प्लान के बीच आ रही होती है। मिस्टर पॉटर कहता है कि तुम्हारी कंपनी ने मुझसे पाँच हज़ार डॉलर्स लिए थे, जिसे तुमने अभी तक वापस नहीं किया है और शायद कर भी नहीं पाओगे, क्योंकि तुम्हारी कंपनी ने उन गरीब लोगों को लोन दिया है जो तुम्हारे पैसे अगले जन्म में भी वापस नहीं कर सकते। तुम्हें बिजनेस बिजनेस की तरह करना चाहिए था, ना कि चैरिटी फंड की तरह। तुम और तुम्हारा वो बेवकूफ़ भाई बिली इस कंपनी को ले डूबोगे। तो ये सुनते ही जॉर्ज को गुस्सा आ जाता है और वो मिस्टर पॉटर को कहता है कि तुम अमीर होते हुए भी काफ़ी नीच इंसान हो, तुम्हारे अंदर कोई इंसानियत नहीं है। पर जॉर्ज के फादर जॉर्ज को कमरे से बाहर निकालते हुए कहते हैं कि मैं तुमसे रात में बात करता हूँ। आगे मिस्टर ग्रोवर को दिखाया जाता है, जिन्हें मिस ब्राइनी का फ़ोन कॉल आता है और वो उन्हें बताती हैं कि अब तक वो दवाइयाँ उन तक नहीं पहुँची हैं। तो ये सुनकर मिस्टर ग्रोवर जॉर्ज को अपने कैबिन में बुलाते हैं और जॉर्ज को मारते पीटते हुए उससे पूछते हैं कि तुमने वो दवाई उन्हें क्यों नहीं दी, आखिर तुमने उन दवाइयों का क्या किया? तो जॉर्ज रोते हुए बताता है कि आपने गलती से मुझे गलत दवाई दे दी थी, अगर ये दवाई वो बच्चा खा लेता तो वो मर सकता था। तो ये सुनकर मिस्टर ग्रोवर दवाइयाँ चेक करते हैं और ये सच में जहर होता है। मिस्टर ग्रोवर इस बात के लिए जॉर्ज से काफ़ी माफ़ी मांगते हैं, लेकिन जॉर्ज कहता है कि मुझे पता है कि आपने ये सब गलती से किया था। ये जॉर्ज की ज़िंदगी का एक दूसरा हादसा होता है जिसमें वो एक फार्मासिस्ट को बदनाम होने से बचा लेता है। इसके बाद कहानी सीधा 1928 के समय पर आती है, जहां पर जॉर्ज बड़ा हो चुका है और उसका आज भी कॉलेज जाने से पहले वर्ल्ड टूर करने का एक सपना है। जॉर्ज एक दुकान से लौटने के बाद मिस्टर ग्रोवर से मिलने जाता है, जो कि इस वक्त शहर के काफ़ी सफल फार्मासिस्ट होते हैं और दूर दूर से लोग उन्हीं से दवाइयाँ लेने आते हैं। इसके बाद जॉर्ज अपने घर में डिनर कर रहा होता है और यहाँ जॉर्ज अपने फादर को उसके वर्ल्ड ट्रिप का सपना बताता है और कहता है कि वो कल ही उस ट्रिप के लिए निकल जाएगा। लेकिन जॉर्ज के फादर चाहते हैं कि जॉर्ज उनकी लोन कंपनी को ज्वाइन करे। जॉर्ज के फादर बताते हैं कि अब उनकी कंपनी को एक नया ओनर चाहिए, वरना बहुत जल्द ये कंपनी बंद हो जाएगी। और इस बात का सबसे ज़्यादा फायदा वो क्रूर घमंडी आदमी पॉटर उठाएगा और गरीब लोगों को लोन देकर उनसे काफ़ी कुछ वसूल लेगा। जॉर्ज के फादर के इतना कहने के बाद वहाँ पर जॉर्ज का भाई हैरी उसे एक पार्टी में इनवाइट करने आता है। आगे जॉर्ज और हैरी उस पार्टी में जाते हैं जहाँ पर जॉर्ज की मुलाकात मैरी से होती है, जिसे जॉर्ज ने बचपन में देखा था। जॉर्ज और मैरी एक दूसरे को देखते ही काफ़ी पसंद करने लगते हैं और एक दूसरे के साथ डांस करते हैं। पर डांस करने के बाद जॉर्ज को अपने साथियों से पता लगता है कि उसके फादर को स्ट्रोक आ गया है, तो इस वजह से जॉर्ज फिलहाल कुछ हफ्तों के लिए वर्ल्ड ट्रिप में जाने का फैसला छोड़ देता है। इसके बाद कहानी दो हफ्ते बाद शिफ्ट होती है, जहां पर जॉर्ज अपने अंकल बिली को अलविदा देकर ट्रिप के लिए जाने लगता है। लेकिन यहाँ पर पहले से ही बोर्ड के मेंबर्स आए होते हैं, जिनमें से एक मिस्टर पॉटर भी होते हैं। ये सब यहाँ ये फैसला करने आए होते हैं कि जॉर्ज के फादर की मौत के बाद ये कंपनी रहेगी या फिर नहीं। तो इस पर जैसा कि मिस्टर पॉटर चाहते थे, वो लोन कंपनी के खिलाफ बोलते जाते हैं और कहते हैं कि ये कंपनी इस शहर में हरगिज़ नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अब इस कंपनी का कोई फ्यूचर नहीं है। तो इस बात का अंकल विली विरोध करते हैं, लेकिन बोर्ड के आधे मेंबर्स पॉटर के साथ होते हैं और वो सभी वोट देकर फैसला करने का डिसीजन लेते हैं। पर इसी बीच पॉटर कहता है कि जॉर्ज के पिता के पास बिजनेस संभालने का अच्छा हुनर था, लेकिन उनके अंदर कॉमन सेंस की कमी थी। अब ये सुनकर जॉर्ज पॉटर से कहता है कि नहीं, उनके अंदर नहीं बल्कि तुम्हारे अंदर सारी कमी है। वो लोगों को सिर्फ एक कस्टमर नहीं बल्कि देश का अच्छा नागरिक बनाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने उन लोगों को भी लोन दिया जो उसे चुकाने के लायक नहीं थे। इसके अलावा उन्होंने कभी भी अपने 25 साल के उनके करियर में इतने पैसे भी नहीं जुटाए कि वो अपने बच्चों को स्कूल में अच्छी तरह पढ़ा सके, क्योंकि वह हमेशा दूसरों के बारे में सोचते थे, लेकिन तुम हमेशा खुदगर्ज रहोगे। इतना कहकर जॉर्ज वहां से चला जाता है और अंकल बिली उसके पीछे से आकर कहते हैं कि तुमने ये क्या कर दिया, आखिरकार 25 सालों तक बोर्ड की मीटिंग जीतने के बाद आज हम हार जाएंगे। पर तभी उनका सेक्रेटरी कहता है कॉन्ग्रेचुलेशन, ज़्यादातर लोगों ने आपको आपकी बात से सहमत होकर वोट दिया है और पॉटर इस मीटिंग में हार गया है। तो ये सुनकर जॉर्ज कहता है ठीक है, अब सब ठीक हो गया है, तो मैं अब ट्रिप में जा सकता हूँ। लेकिन सेक्रेटरी बताता है रुको, बोर्ड की टीम ने ये फैसला किया है कि ये कंपनी तभी रहेगी जब इसका ऑनर जॉर्ज बनेगा, वरना पॉटर की बात मानकर कंपनी को बंद कर दिया जाएगा। तो ये सुनकर जॉर्ज एक बार फिर दुनिया घूमने के अपने सपने को कैंसिल कर देता है और उस बैंक में अंकल बिली की जगह ओनर बन जाता है। वहीं अंकल बिली को बैंक का एग्जामिनर बनाया जाता है, जिसमें भी वो काफ़ी खुश होते हैं।
जॉर्ज इस होप से कंपनी में काम करता है कि एक दिन वो अपना सारा कारोबार अपने भाई हैरी को सिखाकर वर्ल्ड ट्रिप में चला जाएगा, लेकिन कुछ सालों बाद ये दिखाया जाता है कि हैरी जब अपनी ग्रेजुएशन से लौटता है तो वो अपने साथ एक लड़की को भी लाता है। हैरी बताता है कि वो बहुत जल्द उससे शादी करने वाला है। इसी के साथ वो उसे ये भी बताता है कि लड़की के डैड ने उसे अपनी कंपनी में एक जॉब दिलवा दी है। हालाँकि इसमें शुरुआती इनकम ना के बराबर है, पर इसमें काफ़ी बड़ा स्कोप है। तो ये सुनकर जॉर्ज काफ़ी डिसअपॉइंट होता है, क्योंकि उसे इतने सालों से लग रहा था कि हैरी उसके फादर की कंपनी को संभालेगा, लेकिन उसने खुद के लिए पहले से ही एक जॉब ढूंढ लिया है। इसका मतलब जॉर्ज का वर्ल्ड ट्रिप करने का सपना अभी तक सिर्फ एक सपना है। आगे शहर में आकर हैरी अपनी गर्लफ्रेंड के साथ शादी कर लेता है। वहीं उसी रात जॉर्ज मैरी के घर जाता है। यहाँ मैरी के साथ उसके घर में उसकी आंटी होती है। जॉर्ज मैरी के पास जाकर उसे शादी के लिए प्रपोज करता है और यहाँ ये दोनों किस करती हैं, जिसके बाद उन दोनों की शादी हो जाती है। और अगले दिन होटल जाते वक्त जॉर्ज मैरी को बताता है कि उसने हनीमून के लिए कितना कुछ सोच रखा है कि वह दोनों कितनी जगह घूमने वाले हैं। जॉर्ज के इतना बताते ही जॉर्ज की नज़र उसकी लोन कंपनी पर जाती है, जहाँ पर कई लोगों की भीड़ जमा होती है। जॉर्ज सबसे पहले वहाँ जाकर अपनी कंपनी का ताला खोलता है और लोगों के साथ खुद भी अंदर जाता है। वो इस मामले को समझने की कोशिश करता है और तभी उसे ऑफिस के अंदर अंकल बिली मिलते हैं, जो उसे बताते हैं कि कई लोगों को एक साथ उनके पैसे वापस चाहिए, क्योंकि लोगों को ऐसी इनसिक्योरिटी यानी ऐसा लगने लगा है कि ये कंपनी बहुत जल्द डूबने वाली है। तो जॉर्ज कहता है, पर ऐसा नहीं है। अंकल बिली बताते हैं, हाँ ये महज एक अफवाह है, लेकिन ये इन्हें कौन बताएगा, क्योंकि अगर हमने इनके मांगे हुए पैसे नहीं दिए तो ये पॉटर के बैंक में लोन मांगने जाएँगे। तो ये सुनकर जॉर्ज को बहुत बड़ा सदमा लगता है। यहाँ सभी लोग अपने अपने पैसे मांगने आए होते हैं। यहाँ कई लोग पॉटर के साथ भी मिले होते हैं और ऐसा बताते हैं कि पॉटर उन्हें 250 डॉलर का भी लोन देने को तैयार है। ये सुनकर सभी लोग पॉटर के पास जाने लगते हैं, लेकिन जॉर्ज उनको रोकते हुए कहता है कि अगर तुम लोग पॉटर के पास गए तो वो तुम्हें लोन देने के बदले उससे काफ़ी ज़्यादा हड़प लेगा। तो भीड़ में एक औरत बताती है कि उसके पति का एक्सीडेंट हो गया है और उसे इसके लिए लोन चाहिए। वहीं एक आदमी बताता है कि उसकी जॉब चली गई है। इसी तरह सभी लोग अपने अपने कारण बताते हैं। यहाँ जॉर्ज को कुछ समझ नहीं आता कि वो क्या करे, पर तभी उसे एक आइडिया आता है और वो अपने हनीमून की सेविंग्स के पैसे उन गरीब लोगों को दे देता है जिन्हें उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। इस तरह वह उन लोगों को पॉटर के चंगुल में जाने से बचाता है, पर इसी के साथ उसका हनीमून का सारा प्लान बर्बाद हो जाता है। और रात के समय वो और मैरी एक टूटे फूटे होटल में हनीमून मनाने जाते हैं।
आगे जॉर्ज अपनी कंपनी को चलाते चलाते लोगों के लिए काफ़ी सारे अच्छे काम करता है, जिस वजह से पॉटर से जिन लोगों ने लोन लिए होते हैं वो लोग भी उसके लोन से धीरे धीरे उभर जाते हैं। आगे जब ये बात पॉटर को पता चलती है तो वो जॉर्ज को अपने ऑफिस में एक मीटिंग के बहाने बुलाता है और उसे कहता है कि तुम्हारे अंदर काफ़ी टैलेंट है, पर तुम्हें इसकी कदर नहीं, तुम मेरे असिस्टेंट बन सकते हो और इसके बदले में मैं तुम्हें बीस हज़ार डॉलर हर साल देने को तैयार हूँ। साथ ही हर हफ्ते दो दिन की छुट्टी और फ्री ट्रिप फैमिली के साथ, वो भी कंपनी की तरफ से। तो बीस हज़ार डॉलर्स की बात सुनकर जॉर्ज एक पल के लिए पॉटर की बात मान जाता है, क्योंकि बीस हज़ार डॉलर्स आज के ज़माने में तीन लाख डॉलर से भी काफ़ी ज़्यादा होते थे। असल में पॉटर जॉर्ज को अपने रास्ते से हटाने के लिए ऐसा ऑफर करता है, लेकिन जॉर्ज इस ऑफर को ठुकराते हुए पॉटर और उसके चमचे को काफ़ी बेइज्जत करता है। असल में जॉर्ज को रियलाइज़ हो जाता है कि पॉटर ये सब उसकी बैंक कंपनी को बंद करवाने के लिए कर रहा है ताकि वह शहर के लोगों को नोच सके, इसलिए जॉर्ज पॉटर को एक मोटी चमड़ी वाला स्पाइडर कहकर चला जाता है। वहीं घर जाते वक्त जॉर्ज के कानों में पॉटर का वो ऑफर बार-बार गूंजने लगता है, लेकिन फिर उसकी वाइफ बताती है कि वो प्रेग्नेंट है, तो इस बात से जॉर्ज पॉटर की बात को भूल जाता है। आगे वर्ल्ड वॉर का समय बताया जाता है, जहां पर जॉर्ज भी इस वॉर में शामिल होना चाहता था, लेकिन उसके एक कान में कम सुनने की प्रॉब्लम की वजह से उसे सिलेक्ट नहीं किया जाता। वहीं उसका भाई हैरी इस वॉर में सिलेक्ट हो जाता है और वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद क्रिसमस आने के दौरान ही हैरी को मेडल ऑफ ऑनर से नवाजा जाता है। इसके बाद क्रिसमस का दिन आता है और ये वही दिन होता है जब जॉर्ज सुसाइड करके खुद को मारने वाला था। इस दिन ये दिखाया जाता है जॉर्ज अपने भाई के मेडल ऑफ ऑनर की वजह से काफ़ी खुश था और उस दिन एक न्यूज़पेपर में ये खबर छपी थी कि उनका हीरो हैरी बहुत जल्द उनके शहर आने वाला है। अब ये खबर सुनकर जॉर्ज और उनके अंकल बिली काफ़ी खुश थे। वो दिन जॉर्ज की कंपनी का किराया डिपॉजिट कराने का आखिरी दिन था, इसलिए वो अपने अंकल बिली को आठ हज़ार डॉलर्स देकर बैंक में डिपॉजिट कराने को भेजता है। अंकल बिली उन पैसों को बैंक में एक एनवलप में जाकर रख देते हैं, लेकिन तभी वहां पर उस बैंक में पॉटर आ जाता है। बिली पॉटर को जेलस फील कराने के लिए उसे वो न्यूज़पेपर दिखाते हैं, लेकिन पॉटर गुस्से के मारे वो न्यूज़पेपर मरोड़ कर अपने ऑफिस चला जाता है। पर ऑफिस में जाते ही वो देखता है कि उस न्यूज़पेपर के अंदर आठ हज़ार डॉलर्स वाला एक एनवलप है। वहीं जब वो अंकल बिली को देखता है तो वो काउंटर में काफ़ी परेशान दिख रहे होते हैं और उन्हें पता नहीं होता कि पैसे कहाँ गए। ये देखकर पॉटर स्माइल करता है और अपने असिस्टेंट को इस बारे में कुछ भी ना बताने को कहता है। आगे जॉर्ज को दिखाया जाता है जिसके ऑफिस में एक लेडी आती है, वो उसके बचपन की दोस्त होती है जिसे कुछ पैसों की ज़रूरत थी। जॉर्ज उसे पैसे देते हुए कहता है कि जब तक तुम्हें जॉब ना मिल जाए और तुम्हारी कंडीशन ठीक ना हो जाए तब तक इसे लौटाने की कोई ज़रूरत नहीं। तो वो लेडी जॉर्ज का शुक्रिया अदा करके चली जाती है।
आगे जॉर्ज के ऑफिस में बैंक का एक आदमी आता है और वो जॉर्ज को बताता है कि तुम्हारे लोगों ने अभी तक बिल्डिंग के और लोन के कॉस्ट के आठ हज़ार डॉलर डिपॉजिट नहीं कराए हैं। तो ये सुनकर जॉर्ज सीधा अपना ड्रॉर चेक करता है, लेकिन वहाँ पर उसे कुछ नहीं मिलता और वो अपने साथी यूस्टेस को बुलाकर पूछता है कि यहाँ के पैसे किसने लिए थे। यूस्टेस बताता है कि उसने आखिरी बार यहाँ पर अंकल बिली को देखा था। इसके बाद जॉर्ज एक लड़की के जरिए अंकल बिली को ढूंढते हुए होटल पहुँचता है। यहाँ जॉर्ज अंकल बिली को बुरी तरह ट्रीट करते हुए पूछता है कि आपने पैसे कहाँ रखे, तो अंकल बिली बताता है कि मुझे कुछ नहीं पता, मैंने उसे बस एनवलप में डाल दिए थे और वो खो गए। तो ये सुनकर जॉर्ज निराश होकर अपने घर चला जाता है। यहाँ घर लौटने के बाद वो अपने बीवी बच्चों के साथ काफ़ी बुरा सलूक करता है और उन्हें हर छोटी-छोटी बातों पर डांटता है, जैसे कि वो अपनी बेटी को वायलिन बजाने पर उसे काफ़ी ज़्यादा डांटता है और अपने बेटे के विश करने पर वो कुछ नहीं कहता। साथ ही अपनी वाइफ से अच्छी तरह बात भी नहीं करता। पर तभी उसके घर में उनके बच्चों की स्कूल टीचर क्रिसमस विश करने के लिए कॉल करती है, लेकिन जॉर्ज मैरी से फ़ोन कॉल छीनते हुए उनके टीचर से काफ़ी बुरा सलूक करता है और कहता है कि आप बिल्कुल केयरलेस स्टूपिड टीचर हो, जिसे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि स्टूडेंट क्या करते हैं, आपको बस अपनी मोटी अच्छी खासी इनकम चाहिए और कुछ नहीं। तो ये बात सुनकर वो टीचर काफ़ी रोती है और अपने हस्बैंड को कॉल देती है। उसका हस्बैंड काफ़ी गुस्से में होता है, लेकिन जॉर्ज उसका भी मजाक उड़ाते हुए कॉल रख देता है। इसके बाद जॉर्ज गुस्से में अपने ही घर का फर्नीचर तोड़ने लगता है और ये देखकर उसके बच्चे डर जाते हैं, लेकिन फिर जॉर्ज उनसे सॉरी मांगते हुए वहां से चला जाता है। वहीं इसके बाद मैरी को अंकल बिली का कॉल आता है, जिसके बाद ये सीन यहीं कट हो जाता है। आगे हमें जॉर्ज को दिखाया जाता है जो अब थक हार कर मदद मांगने पॉटर के पास जाता है और उसके आठ हज़ार डॉलर्स के लोन के बदले अपना लाइफ इंश्योरेंस गिरवी रखने को तैयार होता है। लेकिन पॉटर कहता है कि मैं तो एक मोटी चमड़ी वाला स्पाइडर हूँ, मैं तुम्हारी मदद क्यों करूँ, अब तुम्हारा मर जाना ही अच्छा है, इसलिए मैं पुलिस को कॉल कर रहा हूँ तुम्हें अरेस्ट करवाने के लिए। ऐसा कहकर वो पुलिस को कॉल करता है, लेकिन फिर जॉर्ज वहाँ से भाग जाता है और एक क्लब में पहुँचता है। यहाँ वो अपनी ज़िंदगी और मौत के बारे में फैसला कर ही रहा होता है कि तभी वहाँ का बारटेंडर जॉर्ज को पहचान जाता है, क्योंकि जॉर्ज पर उसके काफ़ी एहसान होते हैं। पर जैसे ही एक आदमी सुनता है कि यही जॉर्ज बेलिस है तो वो उसे एक जोर का पंच मारता है। असल में ये आदमी उसी टीचर का हस्बैंड होता है और वो बताता है कि उसकी वाइफ अभी तक रो रही है। यहाँ जॉर्ज फैसला कर लेता है कि उसे क्या करना है। उसे रियलाइज होता है कि उसे इस दुनिया में कोई नहीं चाहता और इसलिए वो अपनी गाड़ी लेकर एक ब्रिज के पास पहुंचता है। वहीं एक पेड़ से उसकी गाड़ी टकराकर बंद पड़ जाती है। तभी वहां पर खड़ा एक बूढ़ा आदमी कहता है कि ये यहाँ का सबसे पुराना पेड़ है और तुम इसे तोड़ना चाहते हो। ऐसा कहकर वो आदमी जॉर्ज को वहां से भगा देता है। आगे जॉर्ज ब्रिज के ऊपर से कूदकर जान देने ही वाला होता है कि तभी उसे पानी में एक आदमी दिखता है।
उस आदमी को बचाने के चक्कर में जॉर्ज भी पानी में कूदता है और पास के लाइट हाउस में रहने वाला एक आदमी उन दोनों को देखकर बचा लेता है। आगे ये तीनों लाइट हाउस में होते हैं, जहाँ पर जॉर्ज उससे पूछता है कि तुम सुसाइड क्यों कर रहे थे? तो वो आदमी बताता है कि सुसाइड कौन कर रहा था, मैं तो पानी में कूदा था तुम्हारी जान बचाने के लिए, वरना तुम खुद को खत्म कर लेते। जॉर्ज पूछता है कि तुम मेरा नाम कैसे जानते हो? तो वो कहता है कि मैं एक एंजल हूँ। तो ये बात सुनकर वहाँ बैठा तीसरा आदमी उसे पागल समझकर वहाँ से निकल जाता है। आगे वो एंजल बात कंटिन्यू करते हुए बताता है कि मुझे तुम्हारी हेल्प करने पर पंख मिल जाएँगे, इसलिए तुम मुझसे एक विश मांग सकते हो। तो जॉर्ज कहता है, मुझे जल्दी से आठ हज़ार डॉलर्स दे दो। वो एंजल बताता है कि मौत के बाद जो चीज़ें हमारे साथ नहीं जा सकती, वो तुम्हें मैं नहीं दे सकता, इसलिए कुछ और मांगो। तो जॉर्ज कहता है, काश मैं इस दुनिया में नहीं होता, फिर शायद सभी लोग खुश होते। तो वो एंजल कहता है, ठीक है, तुम्हारी यही इच्छा सही। आगे वो एंजल जॉर्ज को एक ऐसी टाइमलाइन में ले चलता है जहाँ पर वो एग्जिस्ट नहीं करता। यहाँ जॉर्ज उसी पेड़ के पास मिले हुए उस आदमी से पूछता है कि यहाँ मेरी गाड़ी थी। तो वो आदमी कहता है, यहाँ कोई गाड़ी नहीं है और यहाँ पर किसी भी आदमी के पास कोई गाड़ी हो ही नहीं सकती, क्योंकि ये शहर कर्ज से डूब गया है। यहाँ हर कोई मिस्टर पॉटर का कर्जदार है और अगले 20 सालों तक कोई भी आदमी कर्ज मुक्त नहीं हो सकता। तो ये सुनकर जॉर्ज को बड़ा झटका लगता है और वो देखता है कि इस शहर का नाम बेडफोर्ड HEAVEN की जगह पॉटरविल है, यानी पॉटर का शहर। मतलब जॉर्ज के होने पर जहाँ पर 30 परसेंट लोग पॉटर के कर्जदार होने से बच गए थे और कई लोग कर्ज से उभर रहे थे, वहीं जॉर्ज के ना होने पर 100 परसेंट लोग उसके कर्जदार हैं और ये पूरा शहर उसी का है। ये देखने के बाद जॉर्ज को वो एंजल क्लब में ले जाता है, जहाँ पर कई सारे लोग भरे होते हैं। वहीं पर उस क्लब में मिस्टर ग्रोवर आ जाते हैं, जो पहली टाइमलाइन में तो एक इज्जतदार आदमी थे, पर इस टाइमलाइन में वो एक पागल होते हैं और उनका हर कोई मजाक उड़ाता है। ये देखकर जॉर्ज काफी हैरान होता है और उनसे पूछता है कि आप एक फार्मासिस्ट हैं, आपने अपना ये क्या हाल बना रखा है। पर इतने में ही क्लब के लोग मिस्टर ग्रोवर को क्लब से बाहर फेंक देते हैं। यहाँ बारटेंडर बताता है कि उसने 30 साल पहले एक बच्चे को पॉइजन देकर मार डाला था, जिस कारण इसे 17 साल की जेल हुई और उसके बाद इसके सर में कई लोगों ने वार किया और अब ये बस पागलों की तरह इधर उधर घूमता रहता है। इसका मतलब जॉर्ज के ना होने पर मिस्टर ग्रोवर की वो दवाई उस बच्चे तक पहुँच गई थी, जिस कारण वो बच्चा मर गया, जिस वजह से शहर के लोगों ने मिस्टर ग्रोवर को पागल कर दिया। तो ये सुनकर जॉर्ज को काफी बड़ा झटका लगता है। आगे जॉर्ज अपने घर जाता है और यहाँ उसका दरवाज़ा उसकी मदर खोलती है। उसकी मदर की हालत मेंटली डिस्टर्ब होती है। जॉर्ज अपनी मदर को समझाने की कोशिश करता है कि वो उसका बेटा है, लेकिन उसकी मदर कहती है कि मेरा सिर्फ एक ही बेटा है जो बचपन में मारा गया था और तब से मेरी हालत ऐसी है। जॉर्ज पूछता है कि अंकल बिली कहाँ है, पापा की कंपनी कौन चला रहा है? तो उसकी मदर बताती है कि अब कोई कंपनी नहीं रही, उस लोन कंपनी के भारी लॉस के बाद अंकल बिली ने सुसाइड करके खुद को मार डाला। इतना कहने के बाद उसकी मदर दरवाज़ा बंद कर लेती है, पर तभी जॉर्ज को उसकी मदर की कही हुई दूसरी बात याद आती है।
आगे वो उस ANGEL के साथ एक ग्रेवयार्ड में जाता है, जहाँ पर उसे अपने भाई हैरी की कब्र दिखती है। वो कहता है, ऐसा नहीं हो सकता। उसने तो वर्ल्ड वॉर में कई लोगों की जान बचाई थी, जिस वजह से उसे मेडल ऑफ़ ऑनर से सम्मानित किया गया था। तो वो ANGEL बताता है, लेकिन उसे यहाँ कोई सम्मान नहीं मिला है। वो बस एक आम इंसान की तरह बर्फ़ में स्लाइड करते हुए पानी में डूबने के कारण नौ साल की उम्र में ही मर गया था। अगर उस टाइम तुम होते तो तुमने उसे बचा लिया होता और शायद वो मिलिट्री में जवानों को बचाकर आज मेडल ऑफ़ ऑनर ले आता। तो ये सुनने के बाद जॉर्ज पूछता है, मैरी कहाँ है? तो वो ANGEL बताता है, उसकी हालत काफ़ी बुरी है और वो लाइब्रेरी में काम करती है। आगे जॉर्ज लाइब्रेरी की तरफ़ जाते हुए रास्ते में कई सारे इलीगल क्लब्स देखता है, जो पॉटर ने खुलवाए थे। इसी के साथ वहाँ वो रास्ते में कई सारे अपराध होते हुए देखता है और लोगों के अंदर बिल्कुल जानवरों जैसा नेचर महसूस करता है। वही रास्ते के बीच जॉर्ज को वही लड़की दिखती है, जिसके पास जॉब नहीं थी और वो जॉर्ज से मदद लेने आई थी। यहाँ वो लड़की कोई इलीगल काम करते हुए पकड़ी जाती है और पुलिस वाले उसे ले जाते हैं। इसे देखकर जॉर्ज को समझ आ जाता है कि सिर्फ़ उसके ना होने से कितने लोगों की ज़िंदगी उजड़ गई है। आगे जॉर्ज अपनी वाइफ से मिलने जाता है, जो लाइब्रेरी से निकल रही होती है। यहाँ जॉर्ज उसे समझाने की कोशिश करता है कि वही उसका हस्बैंड है, लेकिन मैरी डरते हुए कुछ लोगों के पास पहुँचती है और फिर जॉर्ज को वो लोग वहाँ से भगा देते हैं। आगे जॉर्ज उसी ब्रिज के पास जाकर काफ़ी गिड़गिड़ाता है। अब उसे अपनी ज़िंदगी की अहमियत समझ आ जाती है। वो समझ जाता है कि उसकी ज़िंदगी कितनी मायने रखती है, इसलिए वो ANGEL से विश माँगता है कि उसे दोबारा से इसी दुनिया में वापस ले आओ। पर तभी इतने में ही वहाँ पर एक पुलिस ऑफिसर आता है, जो जॉर्ज से कहता है, मिस्टर जॉर्ज बेली, आप बैटफुट HEAVEN की सरहद पर क्या कर रहे हो? तो ये सुनकर जॉर्ज कहता है, क्या ये पॉटर विल्स नहीं है? तो पुलिस ऑफिसर कहता है, आप कैसी बात कर रहे हैं? तो जॉर्ज चिल्लाते हुए खुशी से पुलिस ऑफिसर को मैरी क्रिसमस कहता है और वहाँ से भागकर उसे जो कोई भी मिलता है उन सभी को विश करता है। यहाँ तक कि वो अपने दुश्मन को भी मैरी क्रिसमस विश करता है और अपने घर पहुँचता है। यहाँ रिपोर्टर्स और बैंक वाले खड़े होते हैं जो उससे पैसे मांगते हैं, लेकिन जॉर्ज उन्हें भी विश करता है और अपने बच्चों के पास पहुंचकर उन्हें चूमते हुए उनसे सॉरी माँगता है। और तभी वहाँ पर मैरी भी आ जाती है। मैरी जॉर्ज को नीचे लाते हुए टेबल के पास बुलाती है और वो अंकल बिली को भी बुलाती है। अंकल बिली कमरे में आते हैं और कहती हैं कि हमने इस परेशानी के बारे में लोगों को बताया और तुम्हारे दोस्तों ने देखो हमें क्या दिया। जैसे ही अंकल बिली बकेट को उड़ेलती हैं तो उसमें कई सारे पैसे होते हैं, पर अब भी कई लोग आकर जॉर्ज की मदद के लिए अपने अपने हिसाब से पैसे दे रहे होते हैं। ये सभी वही गरीब लोग होते हैं जिनकी मदद जॉर्ज ने की थी और ये जॉर्ज का लोन कभी भी नहीं चुका सकते थे, पर इस परिस्थिति में इन्होंने जॉर्ज की काफ़ी मदद कर दी थी। जॉर्ज को मिस्टर ग्रोवर और वो लेडी जिसको जॉर्ज ने नौकरी ना मिलने तक पैसे दिए थे, वह सभी जॉर्ज को उसके पैसे वापस कर देती हैं।
बाद में हैरी भी यहाँ पर आता है और जॉर्ज को टाउन का सबसे रिचेस्ट मैन कहता है, क्योंकि उसके पास कई लोगों का साथ होता है। जॉर्ज को उसी समय एक पार्सल मिलता है जो उसी एंजल ने दिया था। जॉर्ज को इसमें एक बुक मिलती है जिसमें उस एंजल ने बुक के फर्स्ट पेज में लिखा हुआ था कि जिसके पास सच्चे फ्रेंड्स होते हैं वो आदमी कभी भी फेल नहीं हो सकता। इस लेटर के साथ हमें पता चलता है कि अब उस एंजल को भी उसके पंख मिल गए हैं। मूवी के एंड सीन में जॉर्ज, उसकी फैमिली और फ्रेंड्स क्रिसमस ईव का गाना गाते हुए दिखाए जाते हैं, जिसके साथ ये मूवी एंड हो जाती है। तो दोस्तों, आपको कैसी लगी ये कहानी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी के साथ मैं आपको ये बता दूं कि हमारी नेक्स्ट मूवी एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर होने वाली है, जिसमें कई सारे ट्विस्ट एंड टर्न देखने को आपको मिलेंगे। तो उस वीडियो के लिए स्टे ट्यून्ड।